असलाम आलेकुम वीवर्ज कैसे हो सब मैं उम्हेद करता हूँ कि आप बिलकुल खायरियत से होंगे मेरा नाम में मुहमद अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं हमारे रियक्शन यूट्यूब चैनल तो फिरस आज एक मैं बहुत ही इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकर आपक के पहले तो हमने दिली की पॉसिटिव चीज़ देखी ती यह देखा था कि इंडिया जो है वो कितना अच्छा है आइमीन दिली कितना खुबतरा सिटी है या कितना डिवेलप सिटी है वह जाना थे लेकर आज कुछ बुक्तलिफ होने वाला है तो इसलिए इस वीडियो को सब्सक्राइब करना मत बुलिए उसका साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत बुलिए तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं I saw many comments like this. So I decide to make a video on a different side of Delhi. This is the streets of Delhi. I know the streets are very dirty in the marketplace or wherever you go in public place in Delhi. But now let's talk about how many people follow traffic rules. 48 hours on, fire at Delhi's Ghazi poor landfill still not under control. 5-5-6-9-9-9-9-9-10-1-2-0 5-4-3-2-0-1-2-0-3-4-2-0-3-2-0-3-0-3-2-0-1-3-0-4-2-0-3-0-4-2-0-3-0-4-0-3-0-4-3-0-4-0-4-0-3-0. भास्टो सकती हिरे अहारं को च desires एंदगेय सी अंद बियूह। इसािन अदितन अ अदेली सियन ज्रिकाबर गी की सब्सक्तर बार्चश네요 आप जी इक आप लिए भी स्टेस्च करें दितन व करने भी this is one of the biggest problem but nobody take it seriously did you know Delhi is the most unsafe city for women except some places in Delhi we need to fix this problems this is not only about Delhi but India is suffering from these we need to build a great public infrastructure this is the time we need to fix the ground reality I want to know that I'm the only person who think this is one of the biggest issue and why mostly Indian people don't care about this do you have also same opinion like me so please comment down something great about this I'm curious to know about your opinion on this yeah so friends this was our reaction to Indian capital city Delhi so friends we have seen India capital city Delhi in a beautiful, beautiful and developed city group there's no idea which we can do with the के वने बाजी है कि जो इंडिये को कर पिट अलबो खवातीन के लिए सेफ नहीं है अगर बात किए आलूदगी की तो अलूदगी वगारा जो है न वो दिली में बहुत ज्यादा है क्योंकि दिली एक बहुत बड़ा सिटी है इस वज़ें से वहां आलूदगी तो होगी जैसे के पाकिसान का जो एक एक शेख नहुर नहुर में भी बहुत जदा अलूदगी है और चैना के जो शेर शिंगाई और बेजिंग गे गारा जो यह भी आलूदगी शेहरों में शुमार किए जयाते हैं यह तो तीन चार शेटीस है अशीया 설reशत के सबसे ज़्यादा आलूद हम सब को जो कच्रा बगारा जो गरों का कच्रा बगारा वो बास्केट्स बगारा में बड़ी बड़ी वो ट्राली बड़ी होते हैं वो हकोमत रखे होती हैं बास्केट्स बगारा जो भी रखे होते हैं हम सब को जो कच्रा बगारा वो बाल्टियों बगारा में बास्केट्स गरा में जाकर डालना चाहिए ना वजया है कि हम उस रोड पर पहांगे बिल्कल ऐसा नहीं करना चाहिए रोड पर पहांगे यह हमारे पाकिसान और इंडिया के लोगों की आड़त है यह सफाई के जादा ख्याल नहीं रखते हैं हमें सफाई पर बहुत ज्यादा दियान देन है वहां के जितने भी ममारेक हैं उन ममारेक में सफाई का खास ख्याल लगा जाता है और यही वजह हमेशे खुबसूरत नजर आते हैं और यहां से लोग उतर गुमने बिरने के लिए जाते हैं क्योंकि वह खुबसूरत हैं वही खुबसूरत तो पाकिसान और इंडिया भी जाते हैं और यहां से वही खुबसूरत यही खुबसूरत पर बिरने के लिए फिराएं।